Hello viewers, welcome back to another exciting video of Furious Wheels. तो दोस्तों आज की इस Video में हम बात करने वाले हैं मारुति नेक्सा सियाज के बेस मॉडल के बारे में। और ये लेटेस्ट जो है बेस मॉडल है जो सिग्मा के नाम से आता है। कार में आपको टोटल जो है फोर वेरिएंट्स मिलते हैं, सिग्मा, डेल्टा, जीटा और अल्फ़ा। ये बेसिक वेरिएंट है, लेकिन बेसिक वेरिएंट होने के बाद भी इसमें काफ़ी अच्छे फीचर्स जो हैं वो ऑफर किए गए हैं। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप लोग प्लान कर रहे हैं मारुति नेक्सा की किसी भी कार को परचेज़ करना है या फिर आप करना चाहते हैं कार की टेस्ट ड्राइव मेरठ सिटी के अंदर, तो आप डायरेक्ट मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको मिल जाएंगी आपकी स्क्रीन पर। और चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस Video को। सो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कार की फ्रंट प्रोफाइल से। तो आप सबसे पहले कार की की देख लीजिए। यहाँ पर आपको ये रिमोट सेंटर लॉकिंग वाली जो की है वो ऑफर की गई है और यहाँ पर आपको लॉक अनलॉक के बटन्स मिल जाते हैं। बाकी फ्रंट प्रोफाइल आप अभी देख सकते हैं। इसमें बेस मॉडल में भी आपको जो है प्रोजेक्टर हेडलैम्प का फीचर मिलता है। हालांकि इसमें जो एलईडी वो प्रोजेक्टर लैंप है वो आपको कार के अल्फा वेरिएंट में मिलेगा। फ्रंट में आपको क्रोम लाइनिंग मिल जाती है, ऑल ब्लैक ग्रिल आपको दी गई है। इस मॉडल में आपको नीचे जो फॉग लैम्प्स हैं वो नहीं आते हैं, लेकिन आप एसेसरीज से इनको लगवा सकते हैं। और ओवरऑल कार फ्रंट से देखने में कुछ ऐसी लगती है। अभी इसमें व्हील कवर्स नहीं लगे हैं, बट यहाँ पर आपको 15 इंचज़ का जो टायर है वो ऑफर किया गया है स्टील रिम्स के साथ में, अगर आप देख पा रहे हो। और ओवरऑल अगर हम कार की डायमेंशंस की बात करें तो वो आप अभी कार अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर आ रही होंगी सारी डायमेंशंस। और काफ़ी अच्छा जो है इसका लेग रूम आपको अंदर मिलता है, क्योंकि ये प्रॉपर सेडान व्हीकल है और काफ़ी अच्छी जो है इसकी आउटर जो प्रोफाइल है वो भी बनाई गई है और काफ़ी लोगों को अच्छी भी लगती है ये कार। और अगर कोई भी सियाज यूज़र इस Video को देख रहा है तो प्लीज़ हमें COMMENT करके बताइएगा ज़रूर कि उनके हिसाब से उनके क्या Review हैं मारुति सियाज में। बाकी साइड प्रोफाइल आप अभी देख सकते हैं। 15 इंचेस के स्टील रिम आपको मिलेंगे जो आपका सिग्मा वेरिएंट है उसमें। डेल्टा से आपको जो है अलॉय व्हील मिलने स्टार्ट हो जाते हैं। साइड ओ आर वी एम्स की अगर बात की जाए तो बॉडी कलर ओ आर वी एम्स आते हैं आपके टर्न इंडिकेटर्स के साथ में। और इसमें आपको फोल्डेबल का ऑप्शन नहीं मिलता है सिग्मा वेरिएंट के अंदर। डेल्टा में आपको जो ओ आर वी एम फोल्डेबल्स जो फीचर है वो मिल जाता है। बाकी बॉडी कलर आपको डोर हैंडल देख सकते हैं, दोनों आपको डोर हैंडल बॉडी कलर में मिलते हैं। और साइड से कार देखने में कुछ यहाँ पर ऐसी लगती है। रियर प्रोफाइल भी मैं आपको चेक करा देता हूँ, तो ये आप अभी देख सकते हैं रियर प्रोफाइल को। रियर में सिग्मा वेरिएंट में आपको जो है कॉम्बिनेशन जो हेलोजन टेल लैम्प्स हैं वो दिए गए हैं। बाकी जो अल्फा वेरिएंट है, जीटा वेरिएंट है, उसमें आपको रियर में जो है स्प्लिट एलईडी टेल लैम्प्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको ये रिफ्लेक्टर देखने को मिलेगा। और टोटल फोर जो है पार्किंग सेंसर इसमें ऑफर किए गए हैं। कैमरा जो है इस सिग्मा वेरिएंट में नहीं आता है। रियर में आपको यहाँ पर ये डिफॉगर मिल जाएगा, जो कि अगेन बेस मॉडल के हिसाब से काफ़ी अच्छा फीचर है। बूट को भी चेक कर लेते हैं, तो ये आप अभी देख सकते हैं। यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छा बूट स्पेस ऑफर किया गया है। अभी थोड़ी लाइट कम है तो हो सकता है आपको प्रॉपर नहीं दिख रहा होगा। बाकी काफ़ी लार्ज जो है बूट स्पेस आपको इसमें देखने को मिलेगा। और ये आप अभी आप साइड से चेक कर सकते हैं। और चलिए अब चलते हैं कार के अंदर।
तो ये आप अभी देख सकते हैं मारुति सियाज का जो बेस मॉडल है सिग्मा का इंटीरियर, आपको इसमें डुअल टोन इंटीरियर मिलता है सिल्वर और वुडन ऑर्नामेंट्स के साथ में, जो कि देखने में काफ़ी प्रीमियम लगते हैं। और ओवरऑल कुछ ऐसा दिखता है कार का इंटीरियर। अगर मैं स्टीयरिंग व्हील की बात करूं तो सिग्मा वेरिएंट में भी आपको जो है ऑडियो कंट्रोल और आपकी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के जो कंट्रोल्स हैं वो स्टीयरिंग पर मिल जाते हैं। और कुछ ऐसा दिखता है ये स्टीयरिंग कॉलम, ये आपको टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ में आ जाएगा। बाकी अगर हम यहाँ पे फीच इसके बटन्स की बात करें तो यहाँ पे आइडल स्टार्ट स्टॉप का ऑन ऑफ का फीचर है और ये आपका हेडलैम्प लेवलिंग का फीचर है। और कुछ ऐसा दिखता है कार का डोर पैनल। डुअल फिनिश में काफ़ी प्रीमियम जो है लगता है कार का इंटीरियर। यहाँ पर आपको क्रोम फिनिश मिल जाती है। इधर आपके सारे विंडोज़ के कंट्रोल हैं। ये आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM आते हैं सिग्मा वेरिएंट में। अगर आप डेल्टा लेंगे तो उसमें आपको फोल्डेबल का भी ऑप्शन आ जाएगा। और स्टोरेज के लिए यहाँ पर magazine holder, one litre bottle holder वो भी यहाँ पर दिया गया है। और इस इस अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें तो ये आपको फैब्रिक मिलता है, ये आपको लेदर में जो है दिया गया है, जो आपका डोर आर्मरेस्ट है। और सीट्स की बात कर लेते हैं तो इस वेरिएंट में आपको जो है फैब्रिक सीट्स वो ऑफ़र की गई हैं, जो कि अपने आप में काफ़ी कंफर्टेबल यहाँ पर लगती हैं। और यहाँ पर आपको मिल जाती है adjustable seat belt front passengers के लिए। और एडजस्टमेंट्स की अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो है सीट हाइट एडजस्टमेंट का फीचर नहीं मिलता है, बाकी सीट एडजस्टमेंट के फीचर्स यहाँ पर दिए गए हैं। और इधर आपको मिल जाता है आपका फ्यूल लिड ओपनिंग। और देखने में कार कुछ यहाँ पर ऐसी लगती है। फ्रंट कंफर्ट फीचर में आपको यहाँ पर जो बेस मॉडल है उसमें भी सेंटर आर्मरेस्ट जो है दिया गया है। और ये आपका स्टोरेज के साथ में आता है, जिसमें आप आराम से अपने वॉलेट वगैरह, कॉइन्स वगैरह रख सकते हैं। बाकी ओवरऑल मिडल कंसोल का लेआउट कुछ ऐसा है। ब्लैक और बेज का जो इंटीरियर है वो काफ़ी शानदार लगता है। और आप अगर कार के अंदर आकर के बैठेंगे तो आपको ज़रा भी फील नहीं होगा कि आप जो है किसी बेस मॉडल की कार में बैठे हैं। और ये आप देख सकते हैं। अब चलते हैं कार के अंदर, मैं आपको कार के बाकी फीचर्स के बारे में बता देता हूँ। सो दोस्तों, मैं अभी आ गया हूँ मारुति सियाज सिग्मा मॉडल के इंटीरियर्स के अंदर और आप देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम जो है आपको फील यहाँ पर बैठने के बाद लगेगा। और चलिए फटाफट से बात कर लेते हैं कार के जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है इसकी। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको टैचोमीटर मिल जाएगा, राइट साइड में आपको मिल जाएगा स्पीडोमीटर और मिडल में दी गई है इसमें आपको कलर TFT display, जो कि आपको काफ़ी सारी जो है इन्फॉर्मेशंस प्रोवाइड कराते हैं। वन बाय वन सभी इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर अगर आप अभी देख पा रहे हो, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। तो अगर आप अभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे तो यहाँ अभी एवरेज फ्यूल इकोनॉमी आ रही है। उसके बाद आपका ये आइडियल जो डिस्टेंस टू एम्प्टी है वो आ जाता है। यहाँ पर जो टोटल टाइम है वो आ जाएगा और उसके बाद ये आपका एनालॉग जो है वॉच आ गई।
और ये आपको टॉर्क एंड पावर के जो डायल्स हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। साथ ही में यहाँ पर आपको ये आपका स्मार्ट हाइब्रिड का पूरा सेटअप दिया गया है, जिसमें पीछे यहाँ पर आप अगर देख पा रहे हो तो बैटरी का सेटअप दिया गया है और आगे जो है इंजन का इसमें जो है शो कर रहा है वो। और यही सब फीचर्स जो है इसके इन जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसमें ऑफ़र किए गए हैं। इसमें आपको स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ में 1.5 लीटर का जो इंजन है वो दिया गया है। और इसकी अगर फ्यूल इकोनॉमी की बात करें तो 17 से 18 के एम पी एल की जो माइलेज है वो आपको सिटी में मिल जाएगी और 20 21 22 के अराउंड में जो है ये माइलेज आपको हाईवे के अंदर मिल जाएगी। बाकी आप अभी चेक कर सकते हैं। ओवरऑल काफ़ी अच्छा जो है इंटीरियर यहाँ पर ऑफर किया गया है। ये वुडन फिनिश आप देख सकते हैं जो कि देखने में अगेन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। म्यूजिक सिस्टम की बात कर लेते हैं तो इसमें आपका ऑक्स, यूएसबी, ब्लूटूथ यही सब फीचर्स इसमें मिलते हैं और इसमें सीडी का भी ऑप्शन इसमें दिया गया है, तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर यहाँ पर लगता है। इसमें रिवर्स कैमरा जो है वो नहीं मिलेगा क्योंकि ये बेस वेरिएंट है, पर आपको इसमें रियर पार्किंग सेंसर जो हैं वो ऑफ़र किए गए हैं। और एसी के कंट्रोल्स की बात की जाए तो यहाँ पर आपको मैनुअल एसी मिलता है। इसमें आपको कोई भी ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल का जो फीचर है वो सिग्मा वेरिएंट में नहीं मिलेगा। और अगर स्टोरेज स्पेसेस की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी स्टोरेज मिल जाती है कप होल्डर्स और आपके फ़ोन के साथ में। साथ ही में यहाँ पर आपको ट्वेल्व का पावर पोर्ट और यूएसबी और ऑक्स पोर्ट भी देखने को मिल जाते हैं। और साथ ही में बात कर लेते हैं कार के ग्लव बॉक्स की। तो ये आप अभी देख सकते हैं काफ़ी डीप जो है यहाँ पर ग्लव बॉक्स रखा गया है, जिसमें आप आराम से अपने जो स्टफ्स हैं उनको आराम से रख सकते हैं। और ओवरऑल काफ़ी अच्छा जो है स्पेस कार का कैबिन यहाँ पर ऑफ़र करता है। और इधर भी आपको जो बॉटल होल्डर है, मैगजीन होल्डर है वो ऑफ़र किया गया है। और अगर हम रूफ़ कंपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर आपको ऑटो डी जो ऑटो डिमिंग है वो नहीं मिलता है, मैनुअल से ही आपको इसका जो आई आर वी एम है उसको एडजस्ट करना होगा। बट यहाँ पर आपको ये लाइट्स ज़रूर मिल जाती हैं, कैबिन लाइट्स, जो कि अगेन काफ़ी अच्छा फीचर है। मोस्ट ऑफ द कार में यहाँ पे फ्रंट में नहीं दिया जाता है। और इधर आपको मिल जाता है टिकट होल्डर और इधर आपको ऑफ़र किया गया है वैनिटी मिरर। अब देखते हैं लाइट है या नहीं, नहीं इसमें लाइट नहीं है। तो यस, ये तो ये था दोस्तों फ्रंट कैबिन। हाँ, सीट के मैं बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। तो अभी मैं इसको एडजस्ट कर रहा हूँ अपनी हाइट के अकॉर्डिंग। और ये देखिए, ये मेरी आइडियल पोजीशन है जिस पर मैं कार चलाऊंगा। और थाई सपोर्ट मुझे काफ़ी अच्छा यहाँ पर लग रहा है, बैक सपोर्ट भी अच्छा है सीट का, काफ़ी वाइड इनफ जो है यहाँ पर सीट दी गई है। और अब चलते हैं कार की रियर सीट की तरफ और देखते हैं रियर सीट में हमें क्या कुछ फीचर्स यहाँ पर ऑफ़र किए गए हैं। सो दोस्तों, ये आप अभी देख सकते हैं कार का रियर कैबिन, और रियर कैबिन भी आपको काफ़ी स्पेशियस यहाँ पर दिया गया है। फ्रंट के डोर की तरह रियर का डोर का सेटअप भी रखा गया है, जिसमें आपको स्पीकर और आपका बोतल होल्डर, मैगजीन होल्डर और ये डोर आर्मरेस्ट भी ऑफर किया गया है। और ओवरऑल कुछ ऐसा दिखता है कार का कैबिन। यहाँ पर आपको सनशेड का जो फीचर है वो किसी भी मॉडल में नहीं मिलेगा, हालांकि टॉप मॉडल में आपको रियर सनशेड ज़रूर मिल जाता है। और सीट कंफर्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको ये एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं, बट इसमें भी यहाँ पर बेस वेरिएंट में आपको सेंटर आर्मरेस्ट का जो फीचर है वो दिया गया है। साथ ही में रियर पैसेंजर की कन्वीनियंस के लिए नीचे यहाँ पर आपको ट्वेल्व वी का पावर पोर्ट और रियर के एसी वेंट्स भी ऑफर किए गए हैं, जो कि अगेन काफ़ी अच्छा जो है सेटअप है। और रियर से ओवरऑल कुछ ऐसे देखने में लगता है कार का कैबिन। आप लोग भी मुझे COMMENT करके बताइएगा ज़रूर कि सियाज़ के जो इंटीरियर्स हैं, फीचर्स हैं, वो आपको कैसे लगते हैं। और
बूट मैं आपको इसका दिखा ही चुका हूँ। बाकी यही कहना था दोस्तों, अगर आप लोग प्लान करें नेक्सा की किसी भी कार को परचेज़ करना या फिर करना चाहते हैं कार की टेस्ट ड्राइव, तो आप डायरेक्ट मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। और आज की इस शॉर्ट Video में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको Video अच्छी लगी होगी। Video अच्छी लगी तो इस Video को LIKE कर दीजिए, साथ ही में channel को भी SUBSCRIBE कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी और नई कार के साथ किसी और नई Video में। तब तक के लिए thank you for watching this video.